नमस्कार, स्वागत है आपका Cnews Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। नवाबों का शहर, ये महज नाम नहीं है, उनकी पहचान है, जहां के हर नागरिक में नवाबी ठाट देखने को मिलती है। लेकिन वो नहीं जो आप समझ रहे हैं, बल्कि ये लोग दिल से नवाब होते हैं। इन दो लाइन से तो आप समझ ही गए होंगे कि हम किस शहर की बात कर रहे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं लखनऊ की, जिसे नवाबों का शहर कहा जाता है। ये शहर आज भी अपनी पुरानी विरासत समेटे हुए है। यहाँ के ऐतिहासिक स्थल पर्यटकों को अपने पुराने इतिहास की ओर ले जाते हैं। तो चलिए आज आपको लखनऊ के रोचक इतिहास से रूबरू कराते हैं और जानते हैं कि किन मायनों में नवाबों का शहर लखनऊ इतना खास है। लखनऊ शहर अपनी खास नज़ाकत और तहजीब के लिए जाना जाता है। ये भारत का सबसे बड़ा और खूबसूरत शहर है, जो दशहरी आम के बाग तथा चिकनकारी के लिए खास तौर पर जाना जाता है। इस शहर की अपनी अलग संस्कृति, खानपान और प्राचीन इतिहास है, इसलिए लोग हर साल दूर दराज से लखनऊ जैसे शहर की संस्कृति को निहारने और कई नवाबी खानपान का लुत्फ उठाने आते हैं। जब भी हम लखनऊ शहर में शिरकत करते हैं तो एक कहावत यकीनन हमें जरूर सुनने को मिलती है, मुस्कुराइए आप लखनऊ में हैं। मगर क्या आपने कभी सोचा है कि जिसे तहजीब का शहर या नवाबों के शहर कहा जाता, उसके नाम का क्या अर्थ है? तो आपको बता दें कि लखनऊ का इतिहास बेहद रोचक रहा है, क्योंकि इसके निर्माण में अवध के कई नवाबों का हाथ रहा, जैसे Saadat Ali Khan, Safdar Jung, Shuja-ud-Daula, Asaf-ud-Daula आदि। इतिहास में मिलता है कि लखनऊ के स्वरूप की स्थापना नवाब Asaf-ud-Daula ने 1775 में की थी। उस वक्त लखनऊ का नाम अवध हुआ करता था और यह शासकों की राजधानी हुआ करती थी। राजधानी के दौरान ये काफी फेमस हुआ और 1850 में लखनऊ के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह थे। इसके बाद अवध पर ब्रिटिश साम्राज्य का शासन शुरू हो गया। बता दें अवध का नाम लखनऊ कैसे पड़ा, इसे लेकर काफी विवाद है। कई इतिहासकारों का मानना है कि लखनऊ को प्राचीन काल में Laxmanpur और लखनऊ के नाम से जाना जाता था। कहा जाता है कि अयोध्या के राम ने लक्ष्मण को लखनऊ भेंट किया था। तो वहीं दूसरी ओर यकीनन आपने अपने बड़ों से सुना होगा कि लखनऊ नवाबों का शहर है, मगर क्या आपने कभी सोचा है कि इस शहर को नवाबों के शहर के नाम से जाना क्यों जाता है?
क्योंकि इस शहर का इतिहास ही इसे अन्य शहर से अलग और खास बनाता है। बता दें, यहाँ का रहन सहन, खान पान, भाषा, इमारतें, पहनावे आदि में राजसी जीवन की झलक दिखाई देती है, क्योंकि इस शहर पर कई अरसों तक नवाबों का शासन रहा है। जाहिर है lucknow अपनी विरासत में मिली संस्कृति को आधुनिक जीवन शैली के संग बड़ी सुंदरता के साथ आज भी संजोए हुए है। यहाँ के समाज में नवाबों के समय से ही पहले आप वाली शैली समाई हुई है। हालांकि वक्त के साथ अब बहुत कुछ बदल चुका है, लेकिन यहाँ की एक तिहाई जनसंख्या इस तहजीब को आज भी संभाले हुए है, जो lucknow की पहचान है। इसके बिना तो lucknow अधूरा सा लगता है। खैर, आपको हमारी ये दी गई जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। नमस्कार।